Hello my dear students, आप लोगों का इस नए क्लास में स्वागत है। आज की हम अपनी इस नए क्लास में हम प्रमोशन का नेक्स्ट टेक्निक पढ़ने वाले हैं, जो है बेसिकली PERSONAL SELLING। इसके पहले वाली क्लास में हम लोगों ने जो हमारा मार्केटिंग मिक्स है, ध्यान से सुनना, जो हमारा हर क्लास में ये पॉइंट्स बोल देता हूँ ताकि ये आप कभी भूल ना पाओ, कहीं भी आपसे कोई पूछे तो आप फटाक से बता दो। व्हाट इज मार्केटिंग मिक्स, ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया था। अब आगे का टॉपिक बता रहा हूँ कि मार्केटिंग मिक्स में basically there are 4 components, right. हम लोगों ने डिस्कस किया था कितने कंपोनेंट्स है, 4 कंपोनेंट्स है। कौन कौन से 4 कंपोनेंट्स है? तो एक है प्रोडक्ट, फिर एक है प्राइस, फिर एक है प्लेस और लास्ट है प्रमोशन। था कि प्रमोशंस में भी काफी सारे हैं, जिसमें पहला था एडवर्टाइजमेंट, दूसरा था PERSONAL SELLING, ठीक है, तीसरा था सेल्स प्रमोशन और चौथा है आपका पब्लिसिटी, ठीक है। पब्लिसिटी ये शॉर्ट में मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ ताकि आप मतलब जगह थोड़ा सा बस जाए, बट आपको एटलीस्ट क्या मैं बोल रहा हूँ तो आप सुनना इसको, ठीक है। तो जिसमें से हम लोगों ने एडवर्टाइजमेंट लास्ट क्लास में कंप्लीट किया था। आज की क्लास में जो आज का टारगेट है वो है PERSONAL SELLING। इसके पहले अगर आप लोगों ने ये सारे पॉइंट्स नहीं देखे, like product, price, place, advertisement, तो मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है MARKETING MANAGEMENT का, प्लीज आप वो जरूर देखना। आपका नॉलेज में इंक्रीमेंट ही होगा। प्लस मैं लाइंस अंडरलाइन कर देता हूँ, मैं टॉपिक्स, अ, बता देता हूँ कौन सा आपको या मेमोराइज करना है, कौन सा लर्न करना है, क्या समझना है। इससे क्या होगा, आपको एग्जाम में लिखने में बहुत बेनिफिट होगा, आपकी स्किल इंप्रूवमेंट होगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं PERSONAL SELLING। सबसे पहले समझेंगे what is the concept of PERSONAL SELLING। Okay, सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहूंगा इसका कंसेप्ट क्या था बिहाइंड, मतलब ये टॉपिक का या PERSONAL SELLING का कंसेप्ट क्या था। देखो होता क्या है कि जब कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट के लिए एडवर्टाइजमेंट्स करती है, ध्यान से सुनना, कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट्स के लिए एडवर्टाइजमेंट करती है, जो हमारा प्रमोशन का फर्स्ट कंटेंट है, आप ये बोल सकते हैं फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट है, तो समटाइम्स ऐसा होता है ना कि इट मे बी पॉसिबल उसको रिक्वायर्ड रिजल्ट ना मिले। ध्यान से सुनना, इट मे बी पॉसिबल उसको रिक्वायर्ड रिजल्ट ना मिले। तो देखो यहाँ पे वही वर्ड यूज किया हुआ है, it does not get required result. So ऐसे केस में क्या होता है कि जो हमारा मैनेजर होता है या हमारी जो कंपनी होती है वो सेकंड टेक्निक यूज करती है। और सेकंड टेक्निक क्या है, डायरेक्टली कंज्यूमर्स के कांटेक्ट में जाना। क्या कहा मैंने, डायरेक्टली कंज्यूमर के कांटेक्ट में जाना, यानी कि PERSONAL SELLING। Hence marketing manager rely to the next alternative promotion which is PERSONAL SELLING। जब एक टेक्निक काम नहीं किया तो उसको क्या करना पड़ेगा, रिलाई करना पड़ेगा ऑन अदर अल्टरनेटिव्स पे।
Generally in personal selling, seller directs and explains about the product to the prospective, sorry, prospective consumer. अब देखो एडवर्टाइजमेंट में क्या होता था कि प्रोडक्ट को लेके एक एडवर्टाइजमेंट न्यूज में दे दिया या पेपर्स में दे दिया, रेडियो पे दे दिया, टीवी पे दे दिया। बट समटाइम्स ऐसा होता है कि कुछ कंज्यूमर्स ऐसे नहीं होते हैं कि वो क्लियरली आपके एडवर्टाइजमेंट को समझ पाए, दे नीड्स डेमोन्स्ट्रेशंस, राइट। तो ऐसे केसेस में क्या होता है, डायरेक्ट जाके उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं। PERSONAL SELLING creates faith in the mind of prospective consumers. Even क्या होता है, अगर आप पर्सनली उनसे मिलते हो या आपके कंपनी का जो एग्जीक्यूटिव्स हैं या आपकी कंपनी की जो सेल्समैन हैं वो जब जाके मिलते हैं तो उनके माइंड में एक पॉजिटिविटी आती है, right. Any doubts regarding the product in the minds of prospective consumers can be cleared by the seller. और अगर कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है तो it can be clear on the spot. PERSONAL SELLING not only creates awareness about the product but also creates a preference for the product. Sometimes ये भी हो जाता है कि देखो अवेयरनेस तो हो ही रहा है और लोगों को पसंद भी आ जाए तो वो लोग, अ, उसको प-, मतलब परचेज भी करना स्टार्ट कर देते हैं, राइट। तो ये सारी चीजें होती है, तो आपको ध्यान रखना इतना। उसके बाद बात करते हैं मीनिंग की। अगर मीनिंग क्या है कि नॉर्मल मीनिंग समझते हैं कि सबसे पहले इसका मीनिंग क्या है। तो सेल्समैन, पहले किसका मीनिंग समझना है, सेल्समैन का। रीजन ये है कि हमने ये बात मैंने अभी आपको समझाया कि पर्सनल सेलिंग के लिए काम कौन करता है, तो सेल्समैन काम करता है। So according to professor Philip Kotler, salesman is that person, ध्यान से सुना, salesman is that person who represents the business unit to the consumers and his job is to highlight the nature of the product, demonstrate the product. Sorry, uh, screen blackout हो गया था, wait wait wait. Please sometimes ऐसा होता है कि रिकॉर्डिंग करते रहो तो स्क्रीन ब्लैकआउट मतलब वो जो पेज है मेरा वो बंद हो जाता है, तो उसके लिए सॉरी, मैं वापस ही एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन है कि what is the salesman, I mean who is the salesman और राइट। तो यहाँ पे उसका आंसर क्या है, salesman is that person who represents the business unit to the consumer. ध्यान से सुनना, बेसिकली जब भी हम बात करते हैं पर्सनल सेलिंग की तो कभी भी कंपनी का ऑनर खुद नहीं जाने वाला, राइट। अगर वो खुद जाएगा तो बाकी के काम कब करेगा। That's why he may have appointed some other people, that peoples are not as a, uh, known as a salesman. Now the question, who are the salesmen? Salesmen are those people who represents the business unit to the consumers and their job is to highlight the nature of product, to demonstrate the product and explain its few, uh, usefulness to the consumer and clear their doubts, right? ये बहुत ही नॉर्मल वे में लिखा हुआ है। अगर मैं आपको बताऊं कि आपके घर के आसपास भी कभी ऐसा हुआ, इट मे बी पॉसिबल बचपन में या आज कभी आपने देखा होगा कि कुछ लोग आते हैं, कुछ सामान बेचने आते हैं, तो वो आपको कैसे एक्सप्लेन करते हैं, कैसे बताते हैं कि हम इस कंपनी की तरफ से आए हैं, ये हमारा नया प्रोडक्ट है, आप इस प्रोडक्ट के बाद देखो, अभी नया नया मार्केट में लॉन्च हुआ है, ये अभी अब क्या डेमो के लिए है, आप इसको मार्केट से परचेस भी कर सकते हो, ऐसे एक्सप्लेन करने आते हैं। तो उनका काम यही होता है, right. Though Through sorry through personal selling the business unit creates a definite type of relationship with the consumer. और समटाइम्स क्या होता है कि ऐसे केसेस में जब जाके वो पर्सनली मिलते हैं तो वहाँ पे एक रिलेशनशिप क्रिएट हो जाता है, किसके साथ, कंज्यूमर्स के साथ। यानी कंज्यूमर जो है ना वो अटैचमेंट फील करता है, यार देखो कितना बढ़िया से बात कर रहा है, कितना अच्छे से बोल रहा है। ऐसे तो क्या, क्या होता है कि वो एक रिलेशनशिप क्रिएट हो जाता है, right. Now the next one, characteristics of good salesman. ये जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में काफी बार पूछा गया था, मैं आपको बता देता हूँ कब कब पूछा गया था। ये क्वेश्चन जो है बेसिकली तीन बार एग्जाम में पूछा गया था, एक मार्च 18, एक जुलाई 18 और एक जुलाई 22। ये तीन बार ये क्वेश्चन पूछा था, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड सेल्समैन। अगर ये पॉइंट याद करना है तो मैं सिर्फ एक वर्ड यूज करूँगा कि पॉइंट्स को याद करने के लिए दिमाग में सिर्फ एक बात रखना कि अगर आपके घर के पास कभी कोई सेल्समैन आया होगा तो आपने उसके में क्या ऑब्जर्व किया जो आपको अच्छा लगा, बस वही याद रखना है, नथिंग एल्स। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Every product requires personal selling. Sellers have identity, uh, sellers always identify prospect, uh, prospective consumers during demonstration. The interaction that take place between salesman and the prospective consumers and converts into actual buyer. अब होता क्या है कि जब वो डेमोन्स्ट्रेट देता रहता है कौन, सेल्समैन, तो उनके बीच में जो इंटरेक्शन होता है यानी बातचीत, बातचीत होती है। जैसे मैं आया हूँ किसी घर पे कोई प्रोडक्ट सेल करने के लिए, तो जिस पर्सन से मैं बात कर रहा हूँ, जो मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो इससे क्या होता है, इंटरेक्शन क्रिएट होता है। और उससे फिर क्या होता है, जो सेल्समैन है और जो प्रोस्पेक्टिव कंज्यूमर्स है वो कन्वर्ट कर देता है किसको, उसको कन्वर्ट कर देता है into actual buyers. Through personal selling, salesman understands about the consumer's fashion, habits, orientation, uh, liking and preferences. अब किसी पर्सन से अगर आप बात करोगे ना पाँच मिनट, तो समटाइम्स ऐसा होता है वो आपको अपनी चीजें बताता है, लाइक उसको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है। और जो सेल्समैन होते हैं उनका यही काम होता है, उनको स्मार्ट होना पड़ेगा, इतना इंटरेक्टिव बनना पड़ेगा कि वो सामने वाले की बातों को समझे and on the basis of that वो डिसीजंस ले, अपने कंपनी को एक्सप्लेन करे कि भाई हाँ वहाँ वाले ये चीजें चाहते तो आप वैसा भी काम करो, राइट। तो अभी ये है था बेसिक इंफॉर्मेशन जो आपको आंसर लिखने से पहले अगर आपको क्वेश्चन पूछता है characteristics of a good salesman, तो ये लाइन आप जरूर ऐड कर देना जो मैंने कहा। उसके बाद आप स्टार्ट करना following are the characteristics of a good salesman. तो यहाँ पे क्या क्या है, number one, salesman should be smart, interactive and physically fit. सीधी सी बात है, अलग अलग प्लेसेस पे जाके ट्रैवल कर रहा है तो इन that case उसको फिजिकल फिट होना बहुत जरूरी है, स्मार्ट तो होना ही चाहिए और इंटरेक्टिव होना चाहिए। अब ऐसा नहीं इंट्रोवर्ट हो बेचारा जाए वहाँ पे खड़ा रहे, गुड मॉर्निंग बोले, उसके बाद वहाँ से कोई कुछ बोल दे तो वो बात की बिना चला, ऐसा नहीं, इंटरेक्टिव होना चाहिए उसको, है ना, क्या एक्सट्रोवर्ट बनना पड़ेगा, लोगों से बातचीत करना सीखना पड़ेगा। Salesman should be good in communication, intelligent and efficient. ये बात क्लियरली आ जाती है कि उसको कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए, ही शुड बी इंटेलिजेंट और एफिशिएंट इतना हो कि अपने वो कम्युनिकेट कर पाए। तो फर्स्ट पॉइंट क्या होगा, smart, interactive and physical fit. ध्यान से सुनना, smart, interactive and physical fit. Number two, communication, intelligent and efficient. Clear है इतना? उसके बाद बात करें थर्ड पॉइंट की, the most important quality about a salesman is his ability to talk with the potential, यानी ये वाला याद रखना, एबिलिटी टू टॉक।
Style of presenting the product before a customer and the ability to convince a customer. Basically क्या है, एक एबिलिटी जो होती है ना, अगर एक पर्सन में अच्छी एबिलिटी है, इन दैट केस वो क्या करेगा कि वो उनको कन्विंस कर लेगा, किसको, कंज्यूमर्स को। तो ये याद रखना है कि जो उसका बात करने का वे है उस, तो इससे क्या होगा, जो पोटेंशियल कंज्यूमर्स होते हैं वो एक्चुअल में बायर्स बन जाते हैं। और वो कैसे होगा, जब वो प्रॉपर वे में रिप्रेजेंट करेगा, उनको कन्विंस करेगा। तो ability to talk and convincing, तो ये दो पॉइंट आपका याद रखना है पॉइंट नंबर थ्री में। फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, the salesman should have all the necessary information about the product he is presenting before a customer. अब मान लो कि कोई प्रोडक्ट है मैं लेके आया आपके पास, मान लो कि जैसे एक राइटिंग पैड है मैं जिससे मैं लिखता हूँ वो लेके आया मैं आपके पास, और आपने मुझसे कोई क्वेश्चन पूछा कि सर ये मान लो अगर वायर खराब हो गया तो इसमें क्या दूसरा वायर कनेक्ट होगा, अब मुझे उसके बारे में पता ही नहीं है ऐसा कुछ, तो इट मीन्स इससे क्या होगा, मेरे मुझे लेके आपके मन में नेगेटिविटी आएगी कि यार इसको तो पता ही नहीं है, इनका कंपनी का सही नहीं है, मे बी पॉसिबल इनका चलता ही ना हो ऐसा, राइट। तो इसलिए क्या होना चाहिए, the salesman should have all the necessary information, याद रखना है all the necessary information about the product. ये हो गया आपका fourth point. Number five, honesty can be said to be an essential quality in a salesman. सीधी सी बात है, किसी भी पर्सन, किसी भी बिजनेस, किसी भी काम में ऑनेस्टी होना बहुत जरूरी है, चाहे आपकी पढ़ाई हो चाहे आपका काम हो। तो ऑनेस्ट नहीं होगा तो फिर वो अच्छा कैरेक्टर का नहीं है, और जब वो अच्छा कैरेक्टर का नहीं है तो कभी वो सिंसियर नहीं रहेगा। तो याद रखना है, ऑनेस्ट होना चाहिए। ऑनेस्टी क्या होगा, a salesman should be honest and should be having good character. Honest होगा तो उसका कैरेक्टर भी अच्छा होगा, and he should be sincere and regular in his work. तो ये नॉर्मल सी बात हो गई, ये एक नॉर्मल बिहेवियर है जो हर इंसान के अंदर होना चाहिए। A salesman is the representative of his company, therefore he should be polite. देखो एक सेल्समैन क्या होता है, एक कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, he is representing the company, यानी याद रखना representative of company, that's why उसको क्या होना चाहिए, पोलाइट होना चाहिए, राइट। क्योंकि उसके बिहेवियर पे कंपनी की इमेज डिपेंड करती है। जैसे आपने देखा होगा कि अगर आपके मोबाइल नेटवर्क में कोई इश्यू होता है, फॉर एग्जांपल जैसे आप जियो यूज करते हो और जियो में कोई प्रॉब्लम होता है तो आप कंपनी एग्जीक्यूटिव्स को कॉल करते हैं, यानी जो कंपनी सर्विस सेंटर्स होते हैं उनको कॉल करते हो, कस्टमर केयर करो, वहां से रिस्पॉन्स नहीं आता तो आप क्या बोलते हैं यार ये मुकेश अंबानी कोई एडवर्टाइजमेंट करे, अगर मान लो तो बोलते हैं कि फ्री एडवर्ट फ्री जियो नेट या ये, तो बोलेगा पहले अपने काम को सुधारो उसके बाद एडवर्टाइजमेंट करो और सस्ता करो। आप ऐसा डायलॉग मारते हो कि नहीं मारते हो? क्योंकि आपकी इमेज जो है ना, मतलब वो जो कस्टमर केयर की इमेज है ना, वही आपकी इमेज, मतलब उसी को लेके आप बना देते हो कंपनी की इमेज, राइट। दैट्स वाई ये बोला है कि उनको प्रॉपर वे में बिहेव करना जरूरी है क्योंकि वो कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। And the last one, an ideal salesman should be always enthusiastic, disciplined and ambitious. ये बहुत जरूरी है। तो enthusiastic, disciplined and ambitious है लास्ट पॉइंट है। आई होप कि आपको ये पॉइंट्स क्लियर हो गया। जो जो मैंने अंडरलाइन किया है इन वर्ड्स को आप एक बार फिर से रिवाइज कर लेना, like smart, interactive and physical fit, communication, intelligent and efficient, ability to talk and convince a customer, All the necessary information about the product, honesty, honesty reason, honest होगा तो गुड कैरेक्टर होगा, गुड कैरेक्टर होगा तो सिंसियर और रेगुलर होगा, राइट। उसके बाद सिक्स है representation, representative of his company and should be polite. मैंने कहा ना वो वर्ड्स याद रखना है। एंड द लास्ट वन क्या है, enthusiastic, disciplined and ambitious, right. So I hope कि ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे हमारा पर्सनल सेलिंग खत्म होता है। नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करेंगे सेल्स प्रमोशन, और ये जो टॉपिक है वो हमारे इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक होगा। एक और टॉपिक है आपका जो है पब्लिसिटी, बट वो टॉपिक आप एक बार रीड कर लेना, इन केस कोई प्रॉब्लम फील होता है तो आप जरूर बताना, क्योंकि मैंने जैसा कहा था कि मैं वही क्वेश्चंस कवर अप कर रहा हूँ जो बोर्ड एग्जाम्स में लास्ट ईयर्स में पूछे गए थे, प्रीवियस ईयर के पेपर्स में, राइट। सो आई होप कि आप बात समझ रहे होंगे। तो हमारा लास्ट क्लास जो होगा वो, अभी जो नेक्स्ट क्लास होने वाली वो हमारी लास्ट क्लास होगी इस चैप्टर का। उसके बाद मैं स्टार्ट कर दूंगा कंज्यूमर। नेक्स्ट कौन सा कंज्यूमर वाला है ना, हाँ, कंज्यूमर प्रोटेक्शन, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट कर देंगे उसके बाद कंज्यूमर प्रोटेक्शन, उसमें भी मैं कुछ टॉपिक्स ही करवाऊंगा, ज्यादा नहीं, तीन या तीन ही क्वेश्चंस में कवर करने वाला हूँ। तो इस तरीके से हमारा क्या होगा, सिलेबस जल्दी कंप्लीट हो जाएगा और जो भी चीजें हैं वो भी आपको मिल जाएंगी। आई होप कि ये सारी बातें आप समझ पा रहे हो। बाकी जो भी इश्यूज हैं आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो, अच्छा बुरा जो भी होगा आई विल एक्सेप्ट दैट, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much and have a good day.